हाय फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे hierarchy of controls for COVID nineteen और कोरोना वायरस। तो हायरार्की ऑफ हैजार्ड कंट्रोल्स के बारे में तो हम लोग सब जानते हैं। इसका जो फाइव स्टेप है वो है एलिमिनेशन, मतलब फिजिकली हैजार्ड को रिमूव करना। नेक्स्ट स्टेप आता है सब्सटीट्यूशन, मतलब है इसको हैजार्ड को रिप्लेस करना। नेक्स्ट आता है इंजीनियरिंग कंट्रोल, मतलब इसमें क्या होता है, जो आदमी है उसको आइसोलेट करना है हैजार्ड से। नेक्स्ट आता है एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल, मतलब हम लोग जो वे में काम करते हैं उसको चेंज करना। लास्ट में आता है पीपी, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट। तो हम लोग अभी बात करते हैं कोविड नाइन्टीन के बारे में। तो कोविड नाइन्टीन में सबसे पहले आता है एलिमिनेशन, मतलब हमको फिजिकली रिमूव करना है हैजार्ड को। तो हम लोग अगर पॉसिबल है तो घर में रहिए, अपने आप को आइसोलेट कीजिए, यह है एलिमिनेशन। नेक्स्ट आता है सब्सटीट्यूशन। ये जो पॉइंट है इसको लेके सेफ्टी एडवाइज़र के बीच थोड़ा सा अनमनी है। बहुत सारा एडवाइज़र बोलते हैं जो सब्सटीट्यूशन ये जो स्टेप है कोविड नाइन्टीन के बारे में नहीं अप्लाई होता है, और कोई कोई एडवाइज़र बोला है अगर आप आइसोलेट नहीं कर पाते हैं तो घर में बैठ के काम कीजिए। इसको सब्सटीट्यूशन के बारे में ये लोग दिया है। नेक्स्ट आता है इंजीनियरिंग कंट्रोल। इसमें क्या होता है, हम लोग जो बॉडी टेम्परेचर है रेगुलर चेक करेंगे, उसके बाद हैंड वॉश करेंगे, सैनिटाइज करेंगे हाथ को, ठीक है। और कुछ भी प्रॉब्लम है तो डॉक्टर से डिस्कस कर लेंगे। नेक्स्ट आता है एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल। इसका क्या है, वे ऑफ वर्क। हम लोग जब बात करेंगे या कभी भी किसी से कभी काम पे जाएंगे तो हम लोग तो टू मीटर का जो डिस्टेंस है वो मेंटेन करेंगे, और पॉसिबल नहीं है तो वन पॉइंट फाइव तो रखेंगे ही रखेंगे, वन पॉइंट फाइव मीटर मिनिमम रखेंगे हम लोग। और नेक्स्ट आता है पीपी, और काम पे जाना ही है, काम करना ही है तो हम लोग एन नाइन्टी फाइव मास्क या सर्जिकल मास्क हम लोग यूज़ करेंगे। ओके, यही था कोविड नाइन्टीन का जो हायरार्की कंट्रोल था। हाँ, तो उम्मीद करते हैं ये जो hierarchy of controls for corona virus और कोविड नाइन्टीन आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, दोस्त लोगों से शेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, bye.